जरा एक बार थोड़ा ग्लोबल मार्केट समझ लेते हैं। आज तो खैर America हमें कुछ क्यूज देने वाला है नहीं और उनके फ्यूचर्स की भी बात करें तो फिलहाल तो कुछ बड़ा एक्शन नहीं हो रहा है, वॉल्यूम्स भी काफ़ी कम है, बट पिछला पूरा हफ्ता अच्छा रहा। इनफैक्ट इससे पहले के फ्राइडे से जो मूव इनकी शुरू हुई थी, छः में से पांच सेशंस हमने देखा America में आपको पॉजिटिव एक्शन मिला, दो ढाई परसेंट का पिछले हफ्ते रिबाउंड भी आपको आते हुए दिखा। कैसे देखना है इसको सर? ये ओवरसोल्ड पोजीशन से आपको रिबाउंड आते हुए दिख रहा है या फिर कुछ दिख रहा है अच्छा अमेरिकी बाजारों में?
अमेरिकी बाजारों में बहुत कुछ अच्छा हुआ हो या बहुत कुछ खराब हुआ हो वैसे नहीं है, हमारे लिए संकेत मिले जुले हैं।
ऐसा नहीं।
एक जैसे डाउ में जो तेजी बनी है, कमोबेश भारतीय बाजार शुक्रवार को जब बंद हुए 115 पॉइंट ऊपर हम डाउ फ्यूचर्स पे थे, लगभग उतने ही बंद हुए।
राइट सर, वैसे ही बंद हुए।
नैस्डैक फ्यूचर्स 10 पॉइंट ऊपर दिखा रहे थे, 10 पॉइंट नीचे बंद हुए। सो अमेरिकी बाजारों का प्रदर्शन एग्जैक्टली वही था जो हमने उम्मीद की है।
बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे
अब आज America बंद है, छुट्टी है, ठीक है, तो आज शाम को बहुत आपको संकेत कल के लिए नहीं मिलेंगे, जो कुछ मिलेंगे डाउ फ्यूचर्स से मिलेंगे। डाउ फ्यूचर्स में भी आज कारोबार कम रहेगा, उतना वॉल्यूम और उतना एक्शन नहीं होगा।
कम रहेगा
आप देख लीजिए 7 पॉइंट ऊपर है, 17 पॉइंट ऊपर है, तो कोई खास है नहीं। अब America में क्या हुआ वो समझना जरूरी है। एक, bad news is good news, bad news economy के लिए खराब खबर, मार्केट के लिए अच्छी खबर ये हुई। America में बेरोजगारी के आंकड़े आए, बेरोजगारी की दर जो है वो साढ़े तीन प्रतिशत से बढ़कर तीन दशमलव आठ प्रतिशत आई है, यानी कि तीस बेसिस पॉइंट बेरोजगारी की बढ़ी है।
बढ़िया
और बेरोजगारी का बढ़ना आजकल, वो पिछले हफ्ते हम यही बात कर रहे थे शुक्रवार को, अमेरिकी बाजारों ने मन बना रखा है इकोनॉमी के लिए खराब खबर मतलब ये कि ब्याज दरें ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, महंगाई जल्दी काबू में आएगी।
जी।
सो उसको वो अच्छे तरीके से लेते हैं। अठारह महीनों के ऊपरी स्तरों पर America में बेरोजगारी की दर आई है, तो मतलब नौकरियां कम लग रही है, America पसंद कर रहा है, आई मीन उनका बाजार, ठीक है।
यस जी, बाजार
और वही वो चाहता है कि जितनी नौकरियां कम होगी उतना परचेजिंग पावर, खरीदने का, पैसा खर्च करने का ताकत जो है लोगों का वो कम होगा, वो कम होगी तो महंगाई कम होगी, महंगाई कम होगी तो ब्याज दरें तेज़ी से नहीं बढ़ानी पड़ेगी।
ब्याज दरें नहीं बढ़ी।
यह पूरी साइकिल है जिस पर America भरोसा कर रहा है और उसी के दर पर, उसी के दम पर America में ये मजबूती के साथ ट्रेड हुआ है। लेकिन मैंने आज संकेत ग्लोबल न्यूट्रल रखे हैं दीप, पॉजिटिव नहीं रखे हैं। उसकी वजह यह है कि जहां एक और बाजार का एक्शन और बेरोजगारी के आंकड़े बढ़कर आना पॉजिटिव है, लेकिन हमारे लिए जो संकेत काम के हैं वो दोनों ही संकेत बहुत, दोनों तीनों संकेत बहुत अच्छे नहीं है। कच्चे तेल के दाम तेजी से बढ़कर आए हैं, ठीक है, 89 डॉलर।
जी, ये तो अच्छी बात है बिल्कुल सर।
हम भले हर रोज कच्चे तेल के दाम पर रिएक्शन न दें, लेकिन बहत्तर डॉलर से बढ़कर धीमे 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 नब्बे डॉलर की तरफ चलना कोई छोटी और कम बात नहीं है। ये हमारे यहाँ महंगाई को तकलीफ देने वाला काम है, क्योंकि दाम तो बढ़ाने पड़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
और अगर समझो वन नेशन वन इलेक्शन वाला मामला जोर पकड़ लेता है, अर्ली इलेक्शन वाली जो बातें हो रही है, अगर वो होने लगे तो क्या करोगे?
हम्म।
तो फिर आपके लिए सिंपल सी चीज़ है कि दाम नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन तेल कंपनियों के लॉस बढ़ते नजर आएंगे आपको।
सही बात है।
सो ये सिचुएशन कच्चे तेल के ऊपर आना नब्बे डॉलर के आसपास not a good sign, पहली चीज़।
Not a good sign ना। हम्म।
दूसरी चीज़ जो है हमारे लिए Dollar Index 103.25 103.50 के आसपास Dollar Index आपका चल के अचानक से कूद कर जो जोर से कूदा है, मतलब ये छोटा उछाल नहीं है।
यस सर। बहुत बहुत बड़ा कूदा है।
I don't know मतलब क्यों आज हाईलाइट नहीं हुआ, लेकिन एक्चुअली ये चिंता की बात है। अभी तक जो कुछ थोड़ी बहुत रिकवरी हो रही थी ग्लोबल मार्केट्स में, वो Dollar Index की कमजोरी के दम पर हो रही है, और Dollar Index वापस से 104.50 जाए ये बर्दाश्त नहीं है, ये मुश्किल, ये अच्छी बात नहीं है।
करेक्ट सर।
और दूसरा, ये Bond Yield भी हल्के से बढ़े, ज़्यादा नहीं, लेकिन हल्के से Bond Yield भी बढ़कर आए। सो दोनों ही तरफ Dollar Index, Bond Yield और कच्चा तेल, तीन जो संकेत डायरेक्टली हम लेना चाहते हैं America से मार्केट के अलावा, वो तीनों कंफर्ट देने वाले नहीं है,
हम्म।
बहुत अच्छे नहीं है।
कंफर्ट नहीं आ रहा है,
सो इसलिए हमें थोड़ा ग्लोबल संकेतों को दोनों तरह से लेना है, कुछ अच्छा है कुछ खराब है, ओवरऑल न्यूट्रल है, ओवरऑल न्यूट्रल है।
ओवरऑल न्यूट्रल है, जरूरी नहीं कि हर चीज़ अच्छी
ना ना ना, है ही नहीं, जरूरी क्या है ही नहीं, सारी चीज़ें अच्छी है नहीं।
है ही नहीं अच्छी।
सबसे बड़ी चिंता मुझे Dollar Index है। अगर Dollar Index घटने में चार दिन लगाए और बढ़ने में एक दिन लगाए तो मैं इग्नोर नहीं कर सकता ना।
हम्म। करेक्ट
कल को अगर अगर पचहत्तर बेसिस पॉइंट एक दिन में बढ़ गया और पच्चीस बेसिस पॉइंट और कल परसों में बढ़ के एक सौ चार पचास के ऊपर आया तो फिर तो सबको टेंशन होगी कि डॉलर बढ़ रहा है, डॉलर बढ़ रहा है, इक्विटी मार्केट के लिए ख़राब है।
करेक्ट सर.
फिर सबको परसों समझ में आएगा जब America के मार्केट कल रात को खुलेंगे, आज तो छुट्टी है, और फिर रिएक्शन आएगा तो अरे Dollar Index की वजह से हम घट गए। So I think dollar index का 104 के आसपास इसके नीचे बने रहना इक्विटी मार्केट के लिए बहुत ज़रूरी है। ये एक चिंता की बात है।
Got it.
और कच्चा तेल भाई नब्बे मत दिखाना, <laughs> हमसे ना हो पाएगा वो। फिर वाली वाली आते है नाइन्टी होते हैं ना, वो स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है, नब्बे वाला आंकड़ा दिखता है ना दीप।
हम्म।
सो हम दोनों ही चीज़ों में, कच्चे तेल में, Dollar Index में बहुत रिस्की लेवल की तरफ बढ़ रहे हैं <laughs> जो मूड थोड़ा बिगाड़, मतलब मैं हफ्ते के पहले दिन थोड़ा आपको लग रहा होगा कि मार्केट की जो अच्छी मजबूती है, गिफ्ट निफ्टी पचास ऊपर है, उसको एंजॉय करने के बजाय मैं आपको डरा रहा हूँ या मैं आपको सावधान कर रहा हूँ, लेकिन जो है, है जी, आंख बंद करने से थोड़ी वो काम चलेगा।
Risky level है,
वो है जो बढ़कर आ रहा है वो बताना तो पड़ेगा।
वो तो रहा ही है। ठीक है सर।